श्री राधावल लभchant कि, जैरी बश्राइबंश महराजी, महरक्यिए पुझये विनोत बियारी दास महराजी, बरसाने वाले महरक्य ने आपके जनुमुत सब पर श्री जी की तरफ से आपके लिए बरहाई वे जिये आपके आग्या और तो दो मिने टीवी में चला दें, महर आई गोरी बोल हमको आज जानकरी मिला जे आज गोजय के परमरशिक संत राधरणी के परम प्रेमी संत प्रिमानंद गविंद शरण जी महराज उनकी पावन जन्म दिन आज मनया जा रहा है बड़ी आनंद की बात है आप ब्रेज की रश उपाशन पद्धति में आपकी जुगदान ये तो बहुत ही शरानी है जो पहले ऐसे दिखने में आया नहीं है दूर दूर से बहुत तिशार्थ संग्षरी लोग आ करके आपके चरण सानिद्ध प्राप्त करके आपसे उपाशन पद्धति राधरनी के जो रश उपाशन पद्धति प्राप्त करके वजन करके जिवन को धन्य करने में समर्त हो रहे हैं आपके जो ये अभूत गुर्ब योगदान ये सायाधी देखने में आया है ये बहुत ही आनंद की बात है जो बहुत सारे तिशार्त जीवा कर आपके चरण शन्रिद्व प्राप्त करके जिवान को धन्य करने में समर्थ हो रहे है आपके ये जोगदान के लिए मैं बहुत र का ये अंद्हाएं करके से ये प्रेम धर्म प्रिचार में आउर आगे बरते रहे है आपके जीवण मंगल म में हो आपके जीवण आनंद में हो राधरने आपको सदा रक्षा करें आपके रिदाय को प्रेम्भक्त दे करके आपके रिदाय को शन्त करें जैजय सृillah झाल झाल जब श्री लाडली जुकी अत्यंत कृपा होती है तब ये दुरलब लाप प्राप्त होता है महापुरुशों ने कहा इस्थूल से सूक्ष्म स्रेष्ठ है सूक्ष्म से कारण स्रेष्ठ है कारण से तुरीय स्रेष्ठ है तुरीय से ब्रह्म स्रेष्ठ है ब्रह्म शे वैकुंठ पुरी का शुक्सरेश्ट है वैकुंठ पुरी से सी द्वारिका पुरी का शुक्सरेश्ट है द्वारिका पुरी से सी मतुरा पुरी का सुक्सर्वसरेश्ट है और मतुरा पुरी से महा महिम ये ब्रज चोराशी कोश है इस ब्रज 84 कोश में महारानी जु का महल सर्व शरिष्ट है पुज पाद प्राताहिश्मरणी लाडली जु के अत्यंत लाडले पुज बाबा श्री बिनूत बिहारी दास जी महाराज यह हमारे ब्रजमंडल की बिभूती है लाडली जु के निज परिकर हैं श्री अंग शेवी हैं अपने जैसे अधमों का निष्टार करने के लिए ही यह महापुरुष्जन पधारते हैं यह साक्षात श्री जी के निज अंग शेवी सहचारी हैं यह श्वामनी जु की परिकिंकिरी हैं अपने चरण आश्रित जनों कोश्री श्वामनी जु तक पहुचाने के लिए यह शाधू वपुधारन के विए हैं बाहर से यह जो आप श्वरूप देख रहे हैं यह इसीले धारन किया है कि इनके वचन इनके दर्शन इनके आश्रे से जो अत्यंत गूढ रहाष्य है श्यामा श्याम के चरणारविंद की प्रीती वो प्राप्त हो अंतर्श बावा से प्रियाजू की निज किंकरी है वो जब गुरु कृपा से दर्श्टी प्राप्त होती है तब अंतर्श रूप का अनुभव होता है हमारी लाडली जुही बावा के जिव्या पर बैठ करके एश्या बोल रहे है क्योंकि एह तुकी कृपाल श्वामनीजू तो एह तुकी कृपाल श्वामनीजू के निज परिकर नहीं तो अत्यंत दुरलव बात है मत्रापुरी शिस्रेष्ट ब्रजपुरी चोराशी कोशुष में शिधाम लाडली जुका निज महल और इश्य भी दुरलव बात है ऐशे महान भगवत प्रेमी मात्माओं की इस्मर्ती में आना वो अपने जनों को लाडली जुके चिंतन से चित को एक छण के लिए भी अपने चिंतन में लगा दिया एक शण भी हमारी तरब देखे ये मेरी लाडली जुके एहतु की कृपा है गुण धर्म से प्रभावित होने वाले महापुरुष नहीं है कि कोई व्याख्यान शुनकर प्रभाव देखकर के प्रभावित हो ये ब्रह्मा के सी भी प्रभाव से प्रभावित होने वाले महापुरुष नहीं ये केवल लाडली जुकी मुश्कान से प्रभावित होने वाले हैं हमारी लाडली जुम्हाराज की मुश्कान का ही प्रभाव उनकी ये मेरा है बस ऐसी दृष्टी का प्रभाव कैसे निश्किंचन परमंश श्री जी के नित्य सेवा में अंतरिक भावश्वरूप से समर्पित पुझे लाडली के लाडले बाबा सिबिनोत भिहारी जिदास जुमहराज ये जो अम्रत में वचन बोले कि केवल मेरी लाडली जो है उनकी एहत्व की करपास ये मांगने से भी नहीं मिलता ये साधना से भी नहीं मिलता ये सोभाग्य बस केवल लाडली जो हमारी हैं इसी से प्राप्थ होता है कोई ब्रंदावन के प्रेमुक में डूबा हुआ अनुरागी ऐसे शब्द बोल दे जैसे पुझबावा बोल रहे हैं ये केवल लाडली जो का अहत्व की करपाप्रशाद दूसरा कुछ नहीं किसी का गोण किसी की तपश्या किसी की शाधना किसी का वाक्य कौशल या एश्वर प्रभाव नहीं इसके द्वारा नहीं प्राप्त किया जा सकता इन भगवत प्रेमी महापुरुषों के मुक्षे ऐशा अम्रत में आशीश वचन ये केवल लाडली जो से ये महापुरुषयन जो हमारे ब्रज की बिभूती हैं ये केवल हमारे मंगल के लिए विराजमान है अहो भागय हम कहशकते हैं कि हमारे अहो भागय कि हम ब्रज में रहते हुए ऐशे महाप्रेमीयों की इश्मरती में हैं बस ये हमारे लिए सर्वश्व है जिनकी इश्मरती अखंड तैल धारावत स्यामां स्याम में ही है वो एक सेकिन के लिए अपने जैसे अधमों का इस्मरण कर ले ये लाडली क्या है तुकी कृपा दुश्रा कोई उपा है जीवन का यही परमलाब कि कभी वो भगवद इस्मर्ती में डूबे हुए प्रेमीजन एक शण के लिए हमारा इस्मरण करने बश कि ये मेरा निजदाश है ये अपना है ये मेरा बच्चा है ये कौन बोल सकता है अनम्त माताओं जे शावाद सल्य लिये ये सद्गुरु शुरुप महापरुस कैसे बोल ले है अहे तुकी करपा वात्सल्य उमड़ा तब ये वचन निकलना है और ये वचन मेरी लाडिली के वचन है किसी अन्निके नहीं रूप केवल बाहर से दिखाए देरा अंदर से केवल लाडिली ही बोल रही है अपने जीवन का परमलाव यही है कैसे भगवत प्रेमी महात्मा जन एक बार अपनिवानी से अपना कह दें बश ये महापुरुष जन अपना बोल देते हैं तो लाडिली लाल हर्दस से लगा लेते हैं वो ये नहीं देखते कि ये साधन विहीन है ये हमारे योग्ये नहीं है कदाप नहीं है पर जब कोई भगवत प्रेमी महात्मा बोल देता है ये लाडिली का है वो बोल देता है बस लाडिली स्विकार कर लेती है इनी गुरुजनों के आशीष से इनी के वच्णों के प्रभाव से ये अधम जीवन श्री जी के चरणारविंद की तरफ जो आकरशित हो रहा है जहां प्यारो डुम छमते ने अच्छी शुकादी नामतु अध्यानगम जहां न देवेर ब्रह्मादेर न खर्वर भक्तेर न शुरदा दिविरी अध्वेर आधा मदुपति रहस्यम सुविदितायम वहां हमारी ब्रत्ती पहुँच जाए शामर्थी की बात नहीं पर पहुँच गए वो इनी लाडली के लाडलों की आशीश ब्रत्ती से इन्होंने करुणा करके देखा कि मेरा है बस इसी से हमारी बात बन दे कोई शाधन, कोई योग्यता भला इन महापुर्शों से बढ़कर जो इश्वर कोटि के हैं किसी की योग्यता हो सकती है जब इनके लिए कह दिया गया यन्नारदाजे शुकईर अम्यम तो अपने जैसे पांच भोतिक देधारी मन बुद्धी के अधीन बला हम जिनके अधीन अखिल कोटि ब्रह्मान्डों के इश्वर प्रभुशिरी क्रश्ण है उन लाडली जुके चर्णों का इस्मरण भी कैसे कर सकते हम राधाब बोले भी नहीं सकते ये तो केवल इन महापुर्शों की जो कृपावरस्टी है उसी कृपावरस्टी से अंताकरण धुल करके फिर गोरे चर्णारविंद की निष्ठा श्विराधा नाम की प्रीती राधा धाम ब्रजरजी की प्रीती प्राप्त होती है मेरी लाडली का ये लाडला श्वभाव है क्यों अपने जनों की वानी में बैठ करके अशे भगवत प्रेमी महात्माओं का आस्रे कभी न छुटे प्राण छुट जाए पर आस्रे न छुटे लाडली लाल ऐसे करुणा में है कि वो नीजजनों के सम्मंद का दिर्वाह करते हैं उसी सम्मंद से हमको श्री लाडली लाल की प्राक्ति हो जाएगी पूज्य करुणा समुद्र वाच्छल समुद्र बावा के चरुणों में कोटिशा प्रणाम है शाष्टांग दंडवत है ऐसे महापुरुष ऐसे ही अपना बच्चा जानकर दुलार करते रहेंगे तो मुझे जैसे अधम को भी लाडली जो अपनी चरुण सेवा में ले लेंगे वस्तता किसी की शामर्थ नहीं है कि कोई शाधनबल से या तपबल से या अपने प्रभाव से वहां पहुँच सके जानंत ब्रमानों के श्वामी भी अपने प्रभाव का विश्मरन करके श्री लाडली जो महाराच के सामने करजोडे खड़े हैं वहां किसकी पहुँच है बस ये रजोप शेवी जो ये रशिक शेखरजन है इनी की करपाद्रिष्टी से संभव है श्याधा वल्लाले की